ज्योतिष झूठ या ज्योतिषी, एक माह और तीन TV SERIALS ने क्या से क्या बना दिया। मित्रों, यहाँ पे हम एक जन्म पत्री स्टडी करने जा रहे हैं। इसमें लगन में शनि है, ग्यारह नंबर से कुंभ लगन से ये जन्मपत्री शुरू हो रही है और सूर्य बुध शुक्र दशम में है, चंद्र और मंगल अष्टम में है, राहु तृतीय स्थान में है और केतु नवम स्थान में है। तो इस प्रकार से यह पत्री। दोस्तों, यहाँ जो नक्षत्र बन रहा है, चंद्र मंगल छह नंबर में है तो कन्या राशि बन रही है, तो उसके हिसाब से यहाँ पे ये हस्त नक्षत्र बनेगा। दोस्तों, ये पत्री मैंने करीब चालीस ज्योतिषियों को से मैंने डिस्कस किया इस पत्री के बारे में, और उसमें सभी विद्याओं के हमारे ज्योतिषाचार्य थे, कर्मकांडी भी थे, वैदिक ज्योतिषाचार्य भी थे, लाल किताब वाले भी थे, और जो लोकल हमारी कुछ विधाएं हैं, जैसे कि हरियाणा में चलती है ताऊ ज्योतिष चलती है, राजस्थान में मैदिनी ज्योतिष ज्यादा चलती है, केपी ज्योतिष, ऑलमोस्ट देश भर की हर प्रकार से, जम्मू कश्मीर में एक अलग है, कर्मकांडी भी हर प्रकार के जो मैंने ज्योतिषाचार्यों से, एक दो हिमाचल के भी रहे, तो यह मैंने पत्री जो है करी। मैं यहाँ इसलिए देने जा रही हूँ क्योंकि this is the right time. सूर्य बुध शुक्र और केतु गोचर में जो हैं दशम स्थान में है, अष्टम राशि में है, वृश्चिक राशि में, सूर्य बुध शुक्र और केतु। केतु क्या है? केतु चाबी, राहु लॉक। राहु जो है उलझाते हैं, बंधनों में डालते हैं, लेकिन केतु जो है वह मुक्ति देते हैं, वह बंधनों को खोलते हैं। और अगर बृहस्पति बहुत शुभकारी हों किसी भी जातक की पत्रिका में, तो वहां पर केतु जो है बहुत अच्छा प्रभाव देते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे आज ये इसलिए मैं वीडियो डाल रही हूँ क्योंकि इस समय गोचर में एक तो सूर्य बुध शुक्र है और आपको यहाँ पे ज्योतिष का आपको आभास हो जाएगा, and I am very sure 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 कि आप इस बात को मान जाएंगे कि ज्योतिष जो है वह झूठ नहीं है, ज्योतिष जो है स्यूडो साइंस नहीं है, ज्योतिष अपने आप में एक उत्कर्ष विद्या है। तो यहाँ मैं इस पत्रिका को बताने जा रही हूँ। कुछ आचार्यों ने जो है इस पत्रिका को लगन का जो है उन्होंने शुद्धि करी और उन्होंने कहा कि ये लगन जो है दस नंबर बनेगा और जो कि मकर राशि बनेगी, मकर का बनेगा लगन, और उसके हिसाब से जो है पंच जो अष्टम स्थान में चंद्र मंगल जो है वह पंचम सिंह राशि में आएगा। लेकिन मूलभूत जो ग्रहों की जो स्थिति रही वह वही रही। लगन में शनि, तीन नंबर में राहु, नवम में केतु और अष्टम में चंद्रमंगल। तो इस प्रकार से आप देखते हैं कि यह पत्रिका जो है वह दो शादियां दिखाती है। चंद्र मंगल, मंगल है तो मंगलिक है, चंद्र के दोनों साइड में कोई ग्रह नहीं है, केतु है और दूसरी साइड में कोई ग्रह नहीं है, इसलिए पत्रिका केमद्रुम दोष से भी पीड़ित है, पितृदोष भी है। और सूर्य बुध शुक्र जो है दशम में है, तो वहां पे शुक्र भी अस्त है। शुक्र पर शनि की दशमी दृष्टि, बुध पर दशमी दृष्टि, सूर्य पर शनि की दशमी दृष्टि और शनि की तृतीय दृष्टि जो है वह राहु पर है। तो शनि जो है राहु को उकसाएंगे। ऐसा जातक जो है वो बहुत खुराफाती होगा, राहु जो है खूब खुराफात करवाएगा। और राहु जो है सप्तम स्थान से भी दृष्टि डाल रहा है, तो सप्तम स्थान जो है वैसे भी पीड़ित है, शनि डायरेक्ट सप्तमी दृष्टि, सातवीं दृष्टि से देख रहे हैं। तो जातक जो है बहुत जीवन, जीवन में खूब उठापटक करेगा, खुराफात करेगा और फिर अंततः शनि महाराज दंड देंगे। आप जानते हैं कि जब जब जहां जहां शनि की दृष्टि पड़ी, जब शनि और मंगल इकट्ठे हुए तो रावण का संहार हुआ। शनि की दृष्टि पड़ी तो देवताओं का राजपाट, इंद्र का राजपाट खो गया और फिर मां भवानी को जो है राक्षसों को मार करके वापस देवताओं को राजपाट देना पड़ा। शनि की दृष्टि पड़ी तो रामचंद्र जी को वनवास हुआ। शनि की दृष्टि पड़ी तो गणेश जी को गजराज का मुख प्रदान हुआ। तो दोस्तों यह हमारे शास्त्र पुराण बताते हैं, ये स्वयं सिद्ध है, ये क्लियर है कि शनि की दृष्टि और वह भी दसवीं दृष्टि। अब सूर्य पर दसवीं दृष्टि है तो क्लियर है कि जातक अगर सरकारी नौकरी करेगा तो उसको राजदंड मिलेगा, शनि राजदंड दिलवा देंगे। तो ऐसी केस में अब बात करते हैं जातक की जो है माँ जो है वह लाल किताब से, जो मैंने एक पहले कहा, एक माँ और तीन टीवी सीरियल। तो दोस्तों यहाँ पे ये भी क्लियर होगा आपको कि समय समय पे जब होता है कि टीवी SERIALS ने हमारे बच्चों को बिगाड़ा या टीवी SERIALS की वजह से घरों में कलेश हुए, तो टीवी सीरियल वाले या हमारा मीडिया वह ये कहता है कि जी हम वही दिखाते हैं, मूवीज हों चाहे टीवी SERIALS हों, उसमें यही कहा जाता है, फिर ये जस्टिफाई करते हैं कि साहब हम वही दिखाते हैं जो समाज में होता है। अदर वे राउंड समाज पे यह देखने की बात है तो उनका समाज में जब हम देखते हैं तो यह होता है कि टीवी सीरियल देख करके भी लोग प्रभावित हुए, वह समाज में कुरीतियां फैली, यह भी सिद्ध है। अब बात करते हैं यहाँ पे, क्योंकि वह लाल किताब की पारखी थी और उनको मालूम था कि जो है गृहस्थी जो है ठीक से नहीं चलेगी, लेकिन चंद्र मंगल की युति होने की वजह से उन्होंने शुरू से ही, बचपन से ही पुत्री को जो है ये कहा कि तुम बहुत मनीठ हो, धनवान हो। दोस्तों अब यहाँ बात ये आती है कि जो ज्योतिषाचार्यों ने, जिन दो लोगों ने को हमने पत्री दिखाई जो कि इस समय में देश के हमारे माने जाने आचार्य हैं, उनका भी नाम मैं बाद में बताऊंगी। तो जहां पर जब करेक्शन आता है तो जब अगर मकर लगन आता है तो मकर लगन में जो है कन्या राशि आएगी, सिंह लगन, सिंह राशि आ जाएगी। तो सिंह राशि में जो नक्षत्र आएंगे वह मघा हो जाएगा और उत्तरा फाल्गुनी और पूर्वा फाल्गुनी हो जाएगा। और जो कन्या राशि है उसमें रहेगा उत्तरा फाल्गुनी और चित्रा नक्षत्र और हस्त नक्षत्र। तो दोस्तों जब देखते हैं तो चित्रा नक्षत्र में ऐसा वर्णित है कि चित्रा नक्षत्र वाला इंसान शादी चोरी छिपे कर लेता है। हस्त नक्षत्र में एक कैरेक्टरिस्टिक ये भी है कि हस्त नक्षत्र वाला जातक या जातिका बहुत निर्लज्ज होता है, बेशर्म होता है। यह भी एक जो है गुण है उसमें। तो दोस्तों इस प्रकार से हम देखते हैं कि जो ग्रहों की जो स्थिति है उसका कैसे इन्होंने ज्योतिष विद्या का, लाल किताब विद्या का कैसे मिसयूज किया। यहाँ इस वीडियो के माध्यम से आपको यह भी पता चलेगा कि किस तरह से लोग मिसयूज करते हैं। एक जैसे आजकल ट्रेंड चल गया है कि कहीं पर दो शादी का अगर योग हो तो आचार्यगण बता देते हैं, और आजकल लोगों ने करना शुरू कर दिया है कि पहले सगाई करते हैं, जोर शोर से करेंगे और उसके बाद में कुछ ना कुछ बहाना बना के सगाई को तोड़ देंगे, क्योंकि आचार्य लोगों ने यह कह दिया कि एक शादी करके, रिश्ता करके आप तोड़ दीजिए और दूसरी शादी करिएगा तो सेटल हो जाएगा, क्योंकि दो शादी का योग है। दोस्तों ये एक तरह का अन्याय है, ये बहुत बड़े दुरुपयोग है ज्योतिष विद्या का। आप कुकर्म करने के लिए उकसा रहे हैं, आप सुकर्म के लिए उकसा नहीं रहे कि आप सुकर्म करें, दान करें, पूजा करें, पाठ करें। आप वह क्यों नहीं बताते? आप ग्रहों के जो हैं उपाय वह क्यों नहीं बताते? जैसे इस पत्रिका में लगन में शनि है, तो ऐसा जातक जो होता है वह सुंदर नहीं होता है। यह मैं आपको फोटो भी अभी दिखाऊंगी। और specially in the case of अगर कोई जातिका है, महिला है, तो जैसे नॉर्मली आप देखेंगे कि महिलाओं के फेस पर आईज सुंदर होंगी, एक्सप्रेसिव होंगी, लिप्स सुंदर होंगे या चीक्स सुंदर होंगे, आईब्रोज सुंदर होंगी। किसी महिला का आप देखेंगे कि जो गर्दन है, नेक जो है वो बहुत सुंदर होता है, तो देखते से एकदम होता है आ एकदम सुराही जैसी गर्दन है। तो आप देखेंगे कि कोई ना कोई अंग जो है चेहरे पे बहुत ही सुंदर होता है, एक नॉर्मल अक्सर आप देखेंगे। लेकिन जब शनि लगन में है तो ऐसे जातक या जातिका का जो फेस है वह अट्रैक्टिव नहीं होता है। बहुत ज्यादा चेहरे पर बाल होंगे, फीचर्स जो है वह शार्प नहीं होंगे, उनमें अट्रैक्शन नहीं होगा, चेहरे पर एक जो है जो एक अट्रैक्शन होता है वह नहीं होगा। तो ऐसा ही था इस जातिका का, ऐसे ही था। खैर बहुत कुछ करवाया गया, ओजोन ट्रीटमेंट और ये और वो, उसके बाद में थोड़ा सा चेहरा, पिंपल्स बहुत ज्यादा थे, पिंपल्स से चेहरा भरा हुआ था। खैर ट्रीटमेंट के बाद में चेहरा ठीक हुआ। अब बात दोस्तों की शादी की, तो माँ जो है एक, अब यहाँ पे कुछ लोगों को बुरा भी लगेगा, और पहले भी मैंने एक वीडियो डाली थी कि लाल किताब वर्सेस वैदिक ज्योतिष। देखिए दोस्तों, किसी भी विद्या का उपयोग दुरुपयोग करना आप पर निर्भर करता है। जैसे चाकू है, चाकू से आपने सब्जी काटनी है या अपना हाथ काटना है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। सब्जी काटते काटते आपका हाथ कट गया और आप ये कहें कि चाकू बनाने वाले ने ये कैसी चीज बनाई, आप चाकू के इन्वेंटर को अब्यूज करें, यह अच्छी बात नहीं है। आपने खुद चाकू को ठीक से यूज नहीं किया इसलिए आपका हाथ कटा, नहीं तो आपका हाथ नहीं कटता। अगर आप ध्यान से सब्जी काटते तो सब्जी ही कटती, आपका हाथ क्यों कटता? तो यह आपके ऊपर निर्भर होता है। अब यहां पर जैसा कि क्लियर है कि सूर्य बुध शुक्र, तो अगर सरकारी नौकरी होती तो दंड मिलेगा, तो इसलिए मां ने बेटी को कहा कि सरकारी नौकरी में बिल्कुल नहीं जाना। बुध पर जो है शनि की दृष्टि, तो ऐसा व्यक्ति जो होता है वह बुद्धिमान नहीं होता, वह बुद्धि बल का यूज नहीं करता, वह बुद्धि का सदुपयोग नहीं करता, पढ़ने लिखने में बहुत ज्यादा ऊंचाइयां पाने की कोशिश नहीं करता। तो इस महिला ने, जातिका ने सिर्फ एमएससी किया और एमएससी के बाद बीएड किया, और एमएससी बीएड करने के बाद भी ये रहा कि हमेशा फिफ्थ और सिक्स्थ क्लासेस को ही, सेवन्थ छोटी क्लासेस को ही पढ़ाया, कभी भी बड़ी क्लासेस को नाइन्थ टेंथ या बोर्ड एग्जामिनेशन वाली क्लासेस को नहीं लिया। वो इसलिए क्योंकि जब पढ़ाना पड़ेगा और बोर्ड का रिजल्ट अच्छा नहीं आया तो नेचुरल है कि जो स्कूल की प्रिंसिपल है वह डांट मारेगी और फिर डिसग्रेस होगा। इसलिए क्योंकि मेहनत नहीं करनी है, इसलिए जो है कभी बड़ी क्लास ली ही नहीं। और अभी भी आज की तारीख में भी यह डीएवी वसंत कुंज में मैथ्स की टीचर है।
हाँ, और भी आपको वीडियोस के लिंक मिलेंगे, वहां से आपको और बहुत कुछ क्लियर होगा। इस समय में हम सिर्फ जो है ANYALYSIS करने जा रहे हैं जन्म पत्री की, तो उससे आपको पता चलेगा कि जन्म पत्री जो है या ज्योतिष विद्या जो है वह कितनी सत्य है। तो इसने कभी भी अपनी बुद्धि का सदुपयोग नहीं किया। इवन बीएड के बाद में भी अक्सर जो टीचर्स हैं वो एमएड कर लिया करती हैं, एमबीए कर लिया करती हैं, पीएचडी कर लिया करती हैं। इसने ऐसा किसी भी विद्या को या कंप्यूटर का कोई कोर्स कर लिया, इतना कुछ करते हैं, लेकिन इसने कुछ भी नहीं किया, क्योंकि शनि लगन में है तो ऐसा व्यक्ति आलसी भी होता है। शुक्र पर, क्योंकि शुक्र चेहरा अट्रैक्टिव नहीं है, शुक्र भी दूषित है, तो वहां पे जब ये शादी करती है तो जानबूझ करके एक गे से शादी करती है, जानबूझकर, और अपने से 12 साल बड़े इंसान से। अब शनि जब लगन में रहता है तो अक्सर लाल किताब में स्पेशली ऐसा माना जाता है कि जो पार्टनर हो, लाइफ पार्टनर हो, पति हो, वो बहुत उम्र का मिलेगा और शादी होगी भी लेट होगी। तो ऐसा माना जाता है कि आठ से कम से कम 8 साल का डिफरेंस और 8 से ऊपर का डिफरेंस होता है। तो माँ, माँ को नॉलेज थी, तो माँ ने इसलिए जो है इतने अच्छे अच्छे ऑफर्स आए, इतने सरकारी ऑफिसर्स थे, सब कुछ था, लेकिन वहां कहीं भी शादी के लिए एग्री नहीं हुए। ये एक अकाउंटेंट थे, तो यहाँ पर, और 3 साल पहले जब इनको दिखाया गया था 1994 में बातचीत हुई थी, तो उसके बाद लड़के वालों ने मना कर दिया था, जबकि लड़के वाले बहुत क्लियर थे। उन्होंने क्लियरली कहा था कि girl should not be willing to have a baby, इतना कह देना ही सफिशिएंट है। उन्होंने ये नहीं कहा कि हमारा लड़का गे है, ये एडवर्टीजमेंट में नहीं था। वहां मना होता है, लेकिन 3 साल के बाद में ये पुनः जो है जातिका की माँ दोबारा से उसी फैमिली को कांटेक्ट करती हैं और कहती हैं कि आपके बेटे की भी शादी नहीं हुई और हमें भी कोई लड़की के लिए वर नहीं मिला, तो चलिए हम शादी कर लेते हैं। अब जो है लड़के वाले शादी के लालच में आ जाते हैं यहाँ इस प्रकार से। अब मित्रों यहाँ शादी हो जाती है। ये है उन्होंने पहले क्लियर किया था, तो नेचुरल है कि शारीरिक संबंध होने नहीं थे, मैरिड लाइफ होनी नहीं थी, इस प्रकार से। यहाँ पे दोस्तों तीसरा स्थान आप देख रहे हैं, जो मैं ज्योतिष की बात कह रही कि ज्योतिष विद्या सच या स्यूडो। तृतीय स्थान में जो है राहु है। तृतीय स्थान छोटे भाई बहनों का होता है, तो राहु पर जो है शनि की दृष्टि है और मंगल अष्टम में है तो मंगल की भी दृष्टि है। तो इस प्रकार से शनि और मंगल ने दोनों ने मिलकर के छोटे भाई को जो है वो हैंडीकैप्ड बनाया और अपाहिज हैं, वो लंगड़ा लूला गूंगा हैं, 70% इनवैलिड हैं। तो यह है, इससे भी क्लियर है कि ज्योतिष अपने आप में, क्योंकि ये प्रेडिक्शन दे रहा है कि जातिका का छोटा भाई अगर होगा तो वो ऐसा होगा और ऐसा है।
तो यहाँ ये क्लियर हुआ कि दृष्टियाँ जो हैं कितना सही सटीक एक्सप्लेनेशन देती हैं ग्रहों का। अब बात करते हैं चंद्र और मंगल, क्योंकि चंद्र अष्टम में है तो पूर्णता जो है मांगलिक है, मांगलिक दोष है, और साथ में चंद्र है, मंगल अष्टम में है तो मांगलिक है और चंद्रमा साथ में है। तो चंद्र की वजह से, क्योंकि अष्टम में है, चंद्र की वजह से पुत्री को नुकसान होगा। चंद्र शुभकारी नहीं है, शनि से भी षडाष्टक है, इसलिए भी चंद्र जो है माँ किसी भी प्रकार से माँ जो है पुत्री के लिए शुभकारी नहीं साबित होगी, और ऐसा ही हुआ। अब बात आती है तीन, जो मैंने कहा कि तीन टीवी SERIALS, तो तीन टीवी SERIALS को कौन से टीवी सीरियल रहे जिन्हों जिन्हों के माध्यम से माँ ने प्रभावित होकर के इस तरह से अपनी बेटी को बनाया। एक शांति सीरियल जिसमें कि शांति जो है वो एक इलिसिट बेबी है। दूसरा स्वाभिमान एक सीरियल जिसमें कि मनोज बाजपेयी जो हैं एक इलिसिट बेबी होते हैं, उसमें एक जो राजे रजवाड़ों की कन्या होती है उसके एक बेबी होती है। और एक और सीरियल आया था, आता था तारा। ये तीन सीरियल बड़े ही ध्यान से माँ बेटी बैठ करके देखा जाती थी, देखा करती थी, और वहाँ से बहुत सारे इन्होंने जो है गलत पॉइंट्स को उठाया। और एक और सीरियल, इंग्लिश का सीरियल रात में आया करता था, it was something like that deadly woman और समथिंग लाइक दैट, मतलब कि बहुत खतरनाक महिलाएँ। तो ऐसा एक सीरियल था, वह भी ये माँ बेटी बैठ करके देखा करती थी। तो इनके इन SERIALS ने भी इनके माइंड को कितना प्रभावित किया कि यह महिला, यह जातिका जानते हुए पहले बड़ी खुशी-खुशी से वहां ये से शादी करके जाती है, कहती है कि नहीं मुझे बेबी नहीं चाहिए, मुझे रिलेशन नहीं चाहिए, कोई बात नहीं, बस I am just, I just want to marry marry marry, that's all. उसके बाद में यह जातिका जो है बाहर रिलेशन बनाती है और दो बेबीज पैदा करती है। तो दोस्तों अब बात यहाँ ये आती है, माँ ने जो है कैसे पट्टी पढ़ाई, कैसे सिखाया, और वह अपने ही पति को इन्वॉल्व करके, उसको ब्लैकमेल करके, इमोशनली ब्लैकमेल करके वह कहती है कि भाई तुम तो ये पार्टीज में चले जाते हो and you have your physical relationship and I also want to enjoy, so I want to, but I want to have a literate gentleman, पढ़ा लिखा होना चाहिए। तो जैसे कि अकाउंटेंट है तो बैठ उठकर जो है इनकम टैक्स कमिश्नर्स के साथ बैठना उठना था, तो उसने एक जो इनकम टैक्स कमिश्नर, जो कि नेचुरल है कि उनका भी शुक्र खराब रहा और वह भी नीचता की तरफ थे, नीच रहे, तो वह इन्वॉल्व हुए और इस प्रकार से इसने धोखे से जो है बेबी किया।
तो दोस्तों यहाँ पे अब आप देखते हैं, ये जो जैसा इसीलिए मैंने पहले नक्षत्रों के बारे में भी आपको बताया और ये पत्रिका मैंने बहुत लोगों को दिखाई और इसमें इवन किसी-किसी ने ये भी कहा कि सात पुरुष रहेंगे, सात पुरुषों तक ये महिला जो है अलग-अलग संबंध बना सकती है और अलग-अलग लोगों से ही, अलग-अलग पुरुषों से ही अलग-अलग ये संतानें पैदा करेगी। निर्लज्ज दोस्तों, हस्त नक्षत्र का ये है, निर्लज्ज का क्या मतलब है? ये वही, यही निर्लज्जता है। अब बात ये है कि क्या ये महिला एक साधारण जिंदगी नहीं जी सकती थी? अगर ये एक साधारण शादी करती, ये ना होता, एक साधारण व्यक्ति से शादी होती, तो क्या वहां पर इसके बच्चे नहीं होते? और अगर शादी होने के बाद भी अगर वह व्यक्ति इम्पोर्टेंट होता, बाई चांस कोई कमी होती, तो क्या medical ट्रीटमेंट नहीं किया जा सकता था? और अगर इसको बेबी चाहिए था तो ये आईवीएफ ऑप्ट कर सकते थे या ये अडॉप्ट कर सकती थी। अगर इसे बेबी चाहिए था तो ये बेबी अडॉप्ट कर सकती थी। ये पहले जो है ये से शादी करके क्यों जाती है? पहले एक साधारण व्यक्ति से शादी इसने क्यों नहीं की? ये सोचने की बात है। ये विकृत मानसिकता है जो कि माता के द्वारा डाली गई। अब बात करते हैं दोस्तों कि माँ ने बेटी के शनि के क्या-क्या उपाय कैसे कैसे किए। दोस्तों वैदिक ज्योतिष में बहुत ही सिंपल है, आचार्यगण बताया करते हैं कि भाई आप शनि का दान कीजिए, शुक्र के मंत्र के जाप करवाइए और मंगल के जाप करवाइए और राहु और केतु की भी शांति करवाइए। तो उस केस में यहां पर एक इसकी साधारण जो गृहस्थी है वह बच सकती थी, लेकिन नहीं, लेकिन माँ ने दान तो करवाए लेकिन अपनी बुद्धि के हिसाब से करवाए। जैसे सूर्य बुध शुक्र, सूर्य गर्म, बुध ग्रीन हरा रंग और शुक्र, शुक्र का जो कि रेडीमेड कपड़ा। तो माँ ने ये कहा कि ग्रीन कलर की ऊन के स्वेटर बना करके तुम लड़कियों को दान करो, तो ये इससे करवाया गया। अब बात आई चंद्र और मंगल, क्योंकि अष्टम में है तो चंद्र और मंगल का दान, चंद्र कॉटन, कॉटन के कपड़े और उसके साथ में रेड लगी हुई पट्टी या रेड बॉर्डर वाली साड़ी या सूट के ऊपर रेड कलर के पैच लगा करके वह दान करवाए। कपड़े सिलवा करके इससे, इसी से कपड़े सिलवाए गए और वह लोगों को वितरित किए गए, दिए गए। या लाल रंग का कुर्ता और उसके ऊपर सफेद डॉट्स खुद पहले पहने, सिल करके खुद पहना और फिर दूसरी शादीशुदा महिला को दिया गया। अब शनि के दान दोस्तों, अब शनि के दान में क्या है, तरह तरह के जो है लोहे के अप्लायंसेस जो है, जैसे कि नॉर्मल है, बताया जाता है कि आप जो है शनि के लिए जो है आप चिमटा है, कढ़ाई है, तवा है, अंगीठी है, इस तरह की चीजें आप दान कर सकते हैं। तो शनि के लिए अब दान क्या करना है, जैसे कि मिक्सी हो गई, शनि का दूसरा आइटम है प्रेस, प्रेस हो गई। फिर केतु भी दूषित है, केतु है पैर, तो पैरों से रिलेटेड जो है चप्पलों का दान कि दूसरे लोग जो है अपनी पहनी हुई चप्पलें दूसरों को देना। लेकिन दोस्तों यहाँ बात यह है कि इस चतुराई से करना है, क्योंकि हमको दान जो है आ, कहीं जाकर के मंदिर, gurudwara या रिलीजियस स्थान में नहीं देना है, हमको जरूरतमंद को नहीं देना है, हमको अनाथ आश्रम में नहीं जाकर के जाना है, तो ऐसा पता लग जाएगा दुनिया को कि हमने दान किया। हमको आ, जो है कोढ़ी आश्रम में जाकर के नहीं देना है, हमको वृद्धाश्रम में जाके नहीं देना है, हमको रिश्तेदारी में ही देना है, हमको जान पहचान वालों में ही देना है, ताकि पता भी नहीं चले और हमारा काम जो है होता रहे। और जो है थोड़ा थोड़ा हम दान करें, क्योंकि जब आप बड़ी जगह जाते हैं, आप अनाथ आश्रम में जाएंगे या कोढ़ी आश्रम में जाएंगे, तो वहां आपको कुछ ज्यादा अमाउंट में करना पड़ेगा, चाहे कपड़े हों, चाहे साड़ियां हों, सिले सिलाए कपड़े हों या जूते चप्पल हों। एक जोड़ी तो नहीं लेके जाएंगे ना आप, तो जूते चप्पल हों, लोहे का सामान भी आपको उसी प्रकार से देना होगा। अगर कोई लोहे का बर्तन देते हैं तो बहुत बड़ा देना होगा, कढ़ाई देते हैं, बर्तन देते हैं, पतीला देते हैं, gurudwara साहब में दान करते हैं तो बहुत बड़ा देना होगा आपको, तो वह भी नहीं करना है क्योंकि पैसे खर्च होंगे ज्यादा, वह भी नहीं करना। तो अब क्या है कि अपने ही रिश्ते में जो भी महिलाएं हैं उनको दान करते रहो, और जो कन्याएं हैं, छोटी कन्याएं हैं, उनको जो है कन्याओं का दान, शुक्र का दान जो है करते रहो। तो यह है उनका माँ ने जो है बेटी को सिखाया, तो यह चल रहा था। अब दोस्तों सबसे बड़ी बात यहाँ आती है कि आ, ये मैं यहाँ आपको दिखा देती हूँ, यहाँ आप देख सकते हैं, यह जातिका आप देख सकते हैं, और माँ और बेटी पुत्री के साथ में दोनों को आप देख सकते हैं कि चेहरे पे रौनक नहीं है, फीचर्स कोई भी, चाहे नाक है चाहे आंखें हैं, आंखें बिल्कुल छोटी छोटी चिमचिम करती हुई, और नोज भी आप देखिए बहुत मोटी सी, और बहुत इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स भी था। फिर इस बात का जो है इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स भी था कि वो सुंदर नहीं है, इस बात का इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स। अब इन बिटवीन यह हो जाता है कि जो सौतेला एक भाई है, क्योंकि ये जो महिला है ये सेकंड वाइफ है, तो जो पहले पति के जो पहले बेटा है वह है स्टेप ब्रदर है, तो स्टेप ब्रदर के ऊपर सारे ग्रह डाल दो, जैसे कि काले रंग की पैंट जो है सिलवा करके वह जो है भाई को दे दो, काला शनि का दान हो गया, केतु पैंट हो गई तो केतु का दान हो गया, और सिलवा करके दे दिया, स्टिच करवा करके टेलर से दिया तो शुक्र का दान।
दोस्तों, ब्लेसिंग इन डिस्गाइज ये होती है कि जो भाई है, भाई की जो है सितारे बुलंद थे, भाई को सौभाग्य से बहुत ही अच्छी पत्नी मिल जाती है, जिसको कि ये महिला जो है वो कहती है she is a rare girl. अब जो है वह इनके लिए एक शिकार हो गया कि जो भी दान करना है उसको कर दो। जैसे पहले एक जो है मिक्सी मंगाई जाती है और मिक्सी मंगा करके बहू को ये कह दिया जाता है भाई हमने तुम्हारे लिए मिक्सी मंगाई है। अब बहू कहती है कि भाई मैं क्या करूंगी, मैं जब जो भी लड़की ससुराल में रह रही है तो दोस्तों वो क्यों कोई बर्तन लेगी, जब वो ससुराल में रह रही है तो जो ससुराल में बर्तन है वही यूज करेगी, वो क्यों लेगी, कोई भी बहू क्यों लेगी। तो बहू ने कहा भाई मैं क्या करूंगी, मैं तो मेरी तो अपनी मिक्सी है। तो अब तो ये दांव तो इनका चला नहीं। फिर थोड़े दिन बाद ये हुआ कि भाई ऐसा है, you have hurt अस, तुमने हमको हर्ट किया है, हमने तुम्हारे लिए मिक्सी मंगाई थी, तुमने ली नहीं। तो उसने कहा मेरी अपनी मिक्सी है और मुझे क्या जरूरत है, तो ऐसा है कि तुम अपनी मिक्सी दे दो और ये ले लो। तो उसने कहा कोई बात नहीं, मेरी मिक्सी ले लो। उसने खोल करके रसोई में रख दी कि लो भाई यूज करिए, और वो मिक्सी जो है जूसर के साथ थी, वो तो ब्रांडेड थी। अब मिक्सी को यूज तो करना नहीं है, क्योंकि अगर मिक्सी को यूज करेंगे तो भी लोगों को पता चल जाएगा कि ये तो बहू के यहाँ से आई है, नहीं नहीं है, क्योंकि काम वाली देखती है। तो फिर उसको कहा नहीं नहीं नहीं, कुछ दिन बाद कर, नहीं नहीं इसको बंद करके ही रखो। फिर ये हुआ कि हम तुम्हें एक डिनर सेट लेके देंगे। तो बहू ने कहा मैं तो डिनर सेट लाई हूं स्टील का। तो कहने लगी कि इसको तुम दे दो। तो बहू मतलब कि बहू से दान करवा दो, बहू से स्टील का दान करवा दो, है ना। तो बहू ने कहा कि जी जब जब इसकी शादी होगी तो तब तक तो पता नहीं कौन सा डिजाइन आ जाएगा, तो हम वैसा लेके दे देंगे, ये पूरा ये मेरा वाला क्यों देना। अब ये बात भी नहीं, यहाँ पे भी नहीं चला, क्योंकि लाल किताब ये कहती है, यही फर्क है लाल किताब और वैदिक ज्योतिष का। लाल किताब ये कहती है कि अगर आपने अपना ग्रह खराब कर लिया तो, लेकिन वैदिक ज्योतिष में वो ये कहते हैं अपने ग्रह को सही करो, आप अपने ग्रहों को शुभ करें, that is the major difference. लेकिन दोस्तों लाल किताब में भी जो है ये बताया गया कि आप उस समय के हिसाब से कि भाई ग्रह को खराब ना करें, तो यह तो अपने आप में पॉजिटिव चीज थी। अब उसको कोई अगर मिसयूज कर रहा है कि अपना ग्रह ठीक करो दूसरे का खराब करो, है ना, अगर आप ये सोच करके कर रहे हैं तो वहां करने वाले की गलती है। वो और एक तो पहले ही करेला और फिर नीम चढ़ा, है ना, पहले ही आपके कर्म खराब हैं, प्रारब्ध खराब लेकर के आए हो, पहले के खराब हैं और ऊपर अब इस जन्म में आके और खराब कर रहे हो, है ना। तो सोच लीजिए अब आगे की प्रारब्ध खुद ही बना रहे हो, है ना। तो ये भी समझने की बात, लोग इसको बहुत चतुराई से खेलते हैं। अब ये हुआ, बहू से कहा गया कि भाई तुम्हारी मशीन में जो है हम लोहे का स्टैंड लगवाएंगे, उसमें हम मशीन लगवाएंगे पैरों के लिए। अब बहू को समझ में नहीं आ रहा। बहू से ये कहा गया कि हम तुम्हें स्टीम वाली जो है मशीन लेके देंगे, प्रेस लेके देंगे। तो बहू ने कहा मैं क्या करूंगी प्रेस, मेरे पास स्टीम वाली मैं क्या करूंगी, मेरे पास तो सिंपल प्रेस है, इलेक्ट्रॉनिक प्रेस है।
तो बहू भी फ्रस्ट्रेटेड है कि अजीब बात है, कभी कुछ, कभी कभी कहा जा रहा है प्रेस ले लो, कभी कहा जा रहा है मिक्सी ले लो, कभी कहा जा रहा है डाइनिंग डिनर सेट दे दो, कभी कहा जा रहा है हम तुम्हारी उसमें स्टैंड लगवाएंगे। अरे भाई क्यों लगवाओगे, मुझे जरूरत नहीं है। तो बहू ने कहा कि भाई मुझे जरूरत नहीं है और मैंने इसको ऐसे यूज नहीं करना है और मुझे आदत भी नहीं है, मुझे थोड़ा बहुत शौक है ड्रेस डिजाइनिंग का, थोड़ा बहुत कभी कभार करती हूँ, तो मैं वैसे ही टेबल पे रख के कर लूंगी, मुझे उसमें मशीन या वो नहीं लगवाना क्योंकि मुझे प्रैक्टिस नहीं है, मुझे पता नहीं कि पैरों से कैसे चलती है। अब स्टीम वाली क्यों देनी है दोस्तों? क्योंकि प्रेस अपने आप में शनि का। दूसरा क्या है, जब उसमें जल डलेगा तो इवेपोरेट होगा, तो बहू का जो है चंद्रमा खराब होगा और इसका शनि का दान भी हो जाएगा और इसका जो चंद्रमा का दोष है वह भी जाता रहेगा। इसलिए जो भी चीज है, लेकिन बात यही है कि अपनी इस कमाई, इसकी कमाई से इसको कहा जा रहा था कि यह जाति का जो है अपनी कमाई से लेकर के दे। अब ये सब नहीं चला तो फ्रस्ट्रेशन है और बहू अलग फ्रस्ट्रेशन में है कि भाई क्या मुसीबत है। अब नहीं लिया कोई चीज तो उस पर यह है कि भाई you have hurt us, भाई इसमें क्या है, फिर तरह तरह के टोंट कि भाई she is good for nothing. अब बताइए दोस्तों, तो कितना मुश्किल है किसी बहू के लिए। तो इस तरह से जब ये चलता, फिर ये रहा कि भाई तुम इसके कपड़े पहनो, तो बहू ने कहा मैंने तो कभी किसी के पहने ही नहीं। अब बहू पहनने को तैयार नहीं है क्योंकि बहू अपने अच्छे अच्छे कपड़े लाई है। तो उस पर यह कहा जाता है कि नहीं भाई हम चाहते हैं कि किटी में जाना है, तुम भी चलो हमारे साथ, और किटी में बहू और बेटी बराबर दिखें, एक जैसी दिखें, तो इसलिए दोनों सूट पहनो, साड़ी मत तुम पहनो। तो बहू ने कहा ठीक है मैं अपना सूट पहन लेती हूँ। तो दोस्तों ये हुआ कि नहीं अपने तुम सूट मत पहनो, बहुत भारी है, तुम इसका सूट पहनो। अब बहू अलग फ्रस्ट्रेशन में, तो बहू ने भगवान जी को याद किया कि अरे भगवान जी कहाँ किस घर में फंसा दिया, मैं क्यों पहनूं इसके। भगवान जी ने भी अच्छा साथ साथ दे दिया कि दो चार छींकें आ गई बहू को। तो बहू ने कहा जी मुझे तो जुकाम है, मैं तो किटी में मुझे नहीं जाना। तो इस तरह से बहू की जान बच गई। अब ये कि जो चप्पल है वो भी जो है इसकी पहनी हुई पहनो, फिर ये कि चप्पल हम तुम्हें लेके देंगे। एक बार बहू ने एक चप्पल खरीद ली तो उसके ऊपर हंगामा हो गया, कितनी महंगी चप्पल खरीदी है, हमसे कहते हम सस्ती दिलवाते, मतलब चप्पल भी हम खरीद के देंगे। अंडरगारमेंट्स बहू को पुराने दे दिए जाते हैं इसके कि तुम ये पहन लो, तुम तो पतली दुबली हो, तुम ये पहन लो। ये क्या है दोस्तों, अपनी दरिद्रता को उसके ऊपर डालना है, बहू के ऊपर डालना है। तो ये देखिए अपने आप में एक पाप है। उसके बाद इतना भी नहीं हुआ दोस्तों, तो क्या किया कि बहू का जो है उन्होंने अंडरगारमेंट्स लेकर के कहीं पर जो कुछ कर्मकांड किया और कोख बंधवाने की कोशिश की गई। यह भी कर्मकांड। और ऐसा क्यों दोस्तों? क्योंकि इनका ये मानना है कि इसका लगन में शनि है, इसलिए ये तो इसकी प्रारब्ध है कि ये जो है कुकर्म कर सकती है, दूसरों को नुकसान पहुंचा सकती है। अब ये जो विचार है दोस्तों, ये क्या है?
कि शनि लगन में है तो वो दुष्ट नहीं, ये नहीं है कि वह दुष्टता कर सकती है या उसको दुष्टता करनी चाहिए, रादर उसको दुष्टता करने से बचना चाहिए। बात यह है क्योंकि प्रारब्ध में दुष्टता की थी इसलिए शनि आज लगन में है, तो उससे जो है बचना है तो इस जन्म में सुकर्म करने होंगे, शनि के दान करने होंगे, शुभता करनी होगी, ना कि ये कि क्रूरता करनी होगी। अब फ्रस्ट्रेशन इतना होता और इन द मीन टाइम अब जो है भाभी के तो बेबी हो जाता, भाई के तो बेटा हो जाता है, तो और ज्यादा फ्रस्ट्रेशन हो जाती है कि जो हमने कर्मकांड करवाया था वो कर्मकांड नहीं चला। अब ये देखिए, तो यह महिला अभी जो है दिवाली पर इसने और इसके साथ की तीन लड़कियां और मूर्ख लोग, एक का तो चेहरा पूरा पिंपल से लाल रंग के, अब ये भी मैं आपको बता दूं, यहाँ दूसरी वीडियो भी मेरी देख लीजिएगा, पहले भी मैंने कर्मकांडियों के बारे में बताया हुआ है, तो मुझ पर जो है ये कर्मकांड करवाती रहती हैं। दिवाली पर इन्होंने दीपावली पर एक महिला जो कि लंबा फेस, मैं अब फोटो उनकी यहाँ नहीं डालना चाहती हूँ स्केच बना करके, क्योंकि उनका संज्ञान महादेव ने ले लिया है, तो अब महादेव की मर्जी जो चाहे करें, तो इसलिए मैं यहाँ स्केच नहीं देना चाहती उनका, बता दे रही हूँ। चश्मा लगाया, लंबा चेहरा, और जैसे कि आपकी जो टोपी है उस तरह का उन्होंने एक पटका पहना हुआ है, और दिल्ली में जो सरकारी ऑफिस घर हैं, सरकारी बिल्डिंगें हैं, जो घर हैं, वो वहां रहती हैं महिला। तो उनके पास ये चिबिल्ली गई, ये महिला गई और इसने अपनी और तीन साथी लड़कियां और हैं, तो उनके साथ जाकर के उनको कुछ पैसे दिए और उनको कहा कि ऐसे ऐसे कर्मकांड कर दो। तो दोस्तों मैंने पहले भी बोला है, वो वीडियो यहाँ लिंक में फिर डाल रही हूँ कि जो महिलाएं नई नई थोड़ा बहुत ज्योतिष सीख करके कर्मकांड में लगने लगी हैं तो सजग हो जाएं। मैं फिर से वार्निंग दे रही हूँ, मैं फिर से बोल रही हूँ, क्योंकि जो मेरे ज्योतिष के गुरु थे, तो ये जो महिला है ये कौन है, जो बहू है वो कौन है, अब आप समझ गए होंगे कि मैं स्वयं ही हूँ। तो मेरी फोटो भी आप देख लीजिए, यहाँ पे जब मेरी शादी हुई थी तो ये आप देख सकते हैं, ये आपको फोटो भी देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों मैं ही वो रेयर गर्ल हूँ, मैं ही वो ज्योतिषाचार्य हूँ, मैं ही वो बहू हूँ। तो यहाँ पर इन्होंने कर्मकांड चलाया और वो मुझे पता चला। और इस प्रकार से दोस्तों यह जो महिला, इसने अपनी जिंदगी को क्या किया और माँ ने इसकी जिंदगी को कहाँ से क्या बना दिया। अब मैं बता दूं कि मैंने इसकी पत्रिका दो माने जाने कौन से वो ज्योतिषाचार्य हैं जिनको मैंने दिखाया और वहां उनसे क्या चूक हुई, मैं यह भी बताने वाली हूँ। एक लाल किताब के जाने माने महारथी आज की तारीख में आचार्य जी डी वशिष्ठ जी, उनको हम 2004 में मिले पति पत्नी। उस समय वो एक बहुत छोटे से, उस समय इस तरह के जैसे कॉर्पोरेट, अब वो कॉर्पोरेट एस्ट्रोलॉजर बन गए हैं, उस समय एक छोटे से घर ऑफिस में उनका जहाँ पे था वो रहा, वहां पे था।
तो हम वहाँ गए उनके, तो दिखाया, बताया, और हम बहुत परेशान थे उस समय। और बार बार मैंने उनको बोला, मैंने बोला सर हम आचार्य जी, हम ये महिला अपने मित्रों द्वारा, अपने सरकारी मित्रों द्वारा, जो आईएएस लॉबी है जो भी है, उनके माध्यम से ये हमें बहुत परेशान कर रही है। और हम बार बार मैंने कहा कि बहुत परेशान है। तो आचार्य जी ने कहा, वो भी तीन चार बार सुना तो वो भी थोड़े परेशान हो गए। तो जो पेपर पे उन्होंने लिखा हुआ था, वो पेपर मेरे पास कहीं पड़ा हुआ है बहुत सेफली, तो उसमें उन्होंने सब इसके ग्रह लिखे हुए थे। तो उन्होंने ऐसे उसको फेंक करके कहा, जीडी वशिष्ठ जी ने, कह रहे जा पुत्र, ये तो क्या, इसकी पुश्तें भी तेरा कुछ नहीं कर सकती, कुछ नहीं बिगाड़ सकती। तो हम आ गए और जो उन्होंने कुछ बताए उपाय वो हमने उपाय किए। लेकिन दोस्तों, ये एस्ट्रोलॉजर्स से ऐसी चूक क्यों हो जाती है, मैं इस पे जो हूँ स्ट्रेस डालना चाहती हूँ कि जब कोई बंदा बहुत परेशान होके आ रहा है, वह कोई बात कह रहा है, तो उसकी उस परेशानी को भी दूर करने का ज्योतिषाचार्यों को सोचना चाहिए। जैसे कि हम, मैंने कहा, बार बार कहा कि भाई हम हस्बैंड वाइफ की जो नौकरी है उस पर बहुत परेशानी आ रही है और हमें जो इस तरह से झेलना पड़ रहा है, तो उनको ऐसे उपाय हमें बताने चाहिए थे कि ये जो गलत आदमी है जिसके बेबी उसने पैदा किया, वो जो गलत काम कर रहा है, तरह तरह से परेशान कर रहा है, उसको हम रोक पाते। हम सहे जा रहे हैं, सहे जा रहे हैं। हाँ, उन्होंने हमें शुद्धता के लिए जो बताया वो हमने कर दी, वो बात अलग। दूसरे आचार्य जी अनिल वत्स जी, आचार्य अनिल वत्स जी बहुत देवज्ञ। मैंने उनको 2002 में सबसे पहले मैंने सोनी टीवी के प्रोग्राम में देखा था, तो मुझे बहुत उनका प्रभावित हुई मैं उनकी औरा से, तो हमने उनको भी कांटेक्ट किया। बड़ी मुश्किल से ढूंढा और एड्रेस ढूंढ ढांढ करके हम पहुंचे वहां भी। वहां भी जब हम आचार्य जी के पास पहुंचे तो आचार्य जी ने देखा, मेरे हस्बैंड के चेहरे को देखा, मुझे देखा, और आचार्य जी ने हमने बताया इस तरीके से। तो आचार्य जी ने कहा कि कोई बात नहीं, तुम्हें चिंता करने की बिल्कुल कोई बात नहीं है। तो हमने कहा भाई हमारे बच्चे के ऊपर जो है थोड़ा हमें परेशानी रहती है, तो कहने लगे, कोई बात नहीं, डरने की कोई बात नहीं है तुमको। तो उन्होंने भी जो हमें कुछ उपाय बताए वो हमने की, यथायोग किया। लेकिन दोस्तों हमारी समस्या, हम पति पत्नी की समस्या वहीं की वहीं, हमारा हैरेसमेंट वहीं का वहीं। हाँ, राज्य सरकार की तरफ से, सरकार की तरफ से हमें कोई नुकसान नहीं हुआ, जो कि ये करना चाह रहे थे, जो कि ये करना चाह रहे थे, लेकिन प्रभु के पास से वह नहीं हुआ, क्योंकि पति पत्नी के दोनों के सूर्य बलवान हैं, सूर्य मजबूत हैं और हम बहुत शुभ कार्य में रहते हैं हमेशा। पति पत्नी हमारी शुभता है, हम जहां तक संभव होता है हर रह जाते की भी मदद करते हैं, जहां भी संभव होता है, जिस प्रकार से भी होता है, हम बहुत ही सिंपल हार्टेड हैं पति पत्नी दोनों ही, तो हम करते हैं और हम शुभता करते रहते हैं। तो वो बात अलग है। लेकिन मेरा जो अफसोस है, जो मेरा दुख है, वो ये है कि ज्योतिषाचार्यगण जो हैं उपाय बताने के अलावा, ऐसा नहीं कि पत्री आपके पास और आपने देखा और ग्रह देखे और आपने फटाफट फटाफट जो उपाय बता दिए, नहीं, उपाय बताने के अलावा भी आप अगर कोई समस्या, जिस दुख को, दुखड़े को रो रहा है ज्योतिष जो इंसान आया है, उसके उस पर भी ध्यान दें और उसके लिए भी रेमेडी बतानी चाहिए। उसकी जो समस्या है, समस्या की भी रेमेडी बताई जानी चाहिए। तो दोस्तों इस प्रकार से ये इस वीडियो में यह समाप्त करती हूँ। I am very sure ये लंबी वीडियो हो गई है, आपको इस वीडियो के अंदर बहुत कुछ ज्योतिष के बारे में कंसेप्ट्स बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे और आपको विश्वास हो जाएगा कि हाँ, ज्योतिष अपने आप में एक बहुत ही उत्कृष्ट विधा है। इसका हम लाभ उठाएं शुभ कर्म करके। और अभी आपको जानकर खुशी होगी कि अभी एक कॉन्फ्रेंस हुई थी ऑनलाइन और उसमें था कि ज्योतिष का आधार धर्म या कर्म, तो मैंने लिखा था ज्योतिष का आधार कर्म, और उस पर मुझे सिल्वर अवार्ड मिला, अवार्ड से नवाजा गया। तो वह भी एक वीडियो आप तक पहुंचेगी। तो दोस्तों thank you, thank you very much for watching the video. इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दें, कमेंट्स दें। Thank you.